ये दुनिया दो लोगों से बनी हैं। एक पुरुष कहलाता है, दूसरी इस्तरी होती है। लेकिन कुदरत ने एक और जेंडर को बनाया है। जिसे पौरानी काल से किन्नर कहा जाता है। महाभारत काल में राजा शिखंडी इसका प्रते निदेतु करते थे। आज हम आपके सामने एक ऐसी ही कहानी प्रस्तूत करने जा रहे हैं। एक ऐसी ही शक्सियत जो ना पुरुष है ना महीला। लेकिन वो एक प्यारी सी बच्ची है। आई है, मम्मी है, मा है। जी हां। उ सोशिल वरकर हैं आप, एक समास सिवी का हैं। जिसने तीसरे जेंडर को कानूनर माननेता दिलाने हैं तो सुप्रिम कोट तक लड़ाई लड़ी। 2014 में जीत कर आधार कार्ड में तीसरे जेंडर का समावेश हुआ। इसका पूरा श्रे श्री गौरी सावंत को जाता है। ग जदलाओ के साथ घर के दिवार पर संदेश लेकर सिर्फ साथ रुपर लेकर घर छोड़ा और मुंबई शहर का रुख किया। चौरहे पर ताली पीटते पीटते कभी ये गौरी सब अनात बच्चों की HIV ग्रस सेक्स वरकर्स की बहन बनी पता ही नहीं चला। हिजड़ा घराना अपनाने के बाद इसका सफर अम्मानवियता से मानवियता की खोज का सफर कर रहा था और आज भी मुसलसल वही सफर चल रहा है। मुंबई का मालवणी प्रभाग 2004 में दी सखी चार चौगी ट्रस्ट की इस्थापना हुई जो तिर्ती पंथियों के उध्थान के लिए एक NGO के स्तर पर काम करता है। HIV ना हो या HIV का सही इलाज करने में कैसे मदद करनी चाहिए, उनकी साथ कैसा बरताव करना चाहिए, इस बारे में NGO पूरी जी जान से मदद करता है और मेहनद करता है। वैसे आप लोगोंने विक्स की एक एड तो देखी होगी, ये है मेरी मम्मी। दिखदर्शक नीरज गहवान ने जो बनाई थी, तब श्री गौरी सावन्त स्टार बन कर उबरी और एक सेलिब्रिटी बन गई। सफर अभी चल रहा है, जिन्दगी यूही कदम से कदम मिलाकर आगे चल रही थी, गौरी सावन्त पूरे जोश खरोश के साथ आगे बढ़ रही थी, कि तभी एक HIV ग्रस सेक्स वरकर की मौत के बाद उसकी बच्ची को बंगाल के सोना गाजी में बेशने की बात चल रही थी तो ये बात श्री गौरी सावन्त के कान में पड़ी, उन्होंने तुरंत संपर्क साधा और पांस साल की ननी सी बच्ची को अपनाए रहा, और गौरी ने कहा, मुझे खुदरत ने कोख तो नहीं दी, इसलिए में मा नहीं बन सकी, लेकिन मैंने इसे जूट साबित कर दिया क्योंकि आज मैं कह सकती हूँ कि मैं एक प्यारी सी बच्ची गायतरी की मा हूँ, आज गायतरी बड़ी हो रही है, पड़ाई कर रही है, और उस गायतरी की मा श्री गौरी सावन्त किन्नरों के लिए, अनाथ बच्चों के लिए, HIV बादित सेक्स वरकर्स के लिए, समासिव कर रही है